Lifeline Express का 180 प्रोजेक्ट बार्मेर में शुरू हो चुका है 26 सब्टेंबर को ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ और 16 अक्टूबर तक Lifeline Express बार्मेर में हर सुविधा निशुल्क लेके आई है हमारी हर सुविधा निशुल्क है एसी मशीनरी है जिसमें महिलाओ में होने वाला स्तन का कैंसर पांच साल पहले पता चल जाता है हमारा Operation Theater है जिसमें State of the Art Best Facilities है तो जितने लोगों तक ये पहुँँच सके कि यहां पे कान की ऑपरेशन होंगे 14 साल से कंगमर के बच्चों में हडियों के Operation होंगे मिर्गी का इलाज किया जाएगा कटे भटे होटों का इलाज किया जाएगा मुह के Cancer की जाज की जाएगी महिलाओं में Cancer की जाज की जाएगी दातों का इलाज निशुल्क किया जाएगा ये ट्रेंज जब 26 से आई नहीं है बार्डमेर में उसके बाद आखों के जब से परिक्षन हुए आखों के अंदर हम 95 पचानवे आखों की सजरी कर चुके हैं चुके हैं और 594 लोगों को हमने देखा है आखों के लिए मोतिया बिंद के ओपरेशन के लिए इसके अतिरिक्त कैंसर की जाच चलिश रही है जिसके अंदर 60 मुह के कैंसर के लिए जाचे हुई है और 52 महलाओं की कैंसर की जाचे हुई है हमारी टीम मुंबाई से, जोतपुर से, दिल्ली से, एम्स अस्पताल से, कुछ सरकारिय और अस्पतालों से, के एम कॉलेज मुंबाई से, अलग-अलग जगाओं से आ रही है सारे बहुत ही, स्पेशलिस्ट हैं, बड़े डॉक्टर्स हैं, जो अपना टाइम निकालके निशुल्क सेवा बारमेर में देने आ रहे हैं इसको मैमोग्राफी बोलते हैं, एक तरह का X-ray है, जो की 40 साल से उपर की महिलाओं का किया जाता है जिससे की breast में, stund में कोई गठान हो, या कोई cancer की election हो, तो वो 5 साल पहले ही पता चल जाते हैं जहां तक मेरी knowledge है, जोतपुर से पहले कुछ भी नहीं है आसपास मैमोग्राफी क्योंकि यह बहुत एक expensive machine होती है, इसकी जब हम reporting करते हैं, तो वो सेम जगा नहीं हो पाती है उसके लिए reports बाहर भेजी जाती है, तो इसलिए इस area में आसपास मैमोग्राफी कहीं नहीं है इसके लावा हम बच्चादानी के cancer के लिए जाच के लिए जो वियाए विली टेस्चिंग करते हैं, वो भी सरकारी उसमें कहीं भी किसी को नहीं मिलेगी दात में हम तीन तरह के इलाज करेंगे, दातों को निकालना, दातों की सफाई करना और कीड़े, जो भी दातों में कीड़े लगे वे उनको भरना तो इसकी 6 तारिक से 12 तारिक अक्टूबर में रहेगा, इसमें बच्चे, बड़े, किसी भी उमर के लोग आ सकते हैं लाइफलाइन में किसी भी तरह का कोई भी ऐसा नहीं है कि ये इसका नहीं आ सकता, उसका नहीं आ सकता, किसी भी गर के लिए है और सारी चीजें निशुलते से मैंने बताया है, कहीं से भी कोई भी आ सकता है, ये अधार काट लाना जरूरी है पर अगर किसी के पास नहीं भ दिखा जाएगा। कोई बाहर से आयवाई जरूरी नहीं है कि राजस्थान का या बार्मेर का ही हो, कोई बाहर से घुमने भी कहीं से भी आयवाई तो वो भी आके दिखा सकते है।